नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel पे। आज इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं कि अगर आप MS word आपको चलाना नहीं जानते हैं या MS word आप चला रहे हैं तो इसमें ऐसे बहुत सारे मेनू होते हैं जिसमें आपको कुछ ऐसे चीज़ें होते हैं जो नहीं पता होती है। तो आज इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं कि दोस्तों आप MS word 2007, 2013 या कोई भी MS office का जो भी वर्जन आप यूज करते हैं उसमें आप hyperlink कैसे यूज कर सकते हैं, कैसे ये काम करता है, आज इस वीडियो में आपको कंप्लीट बताने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो पे कंप्लीट बने रहिएगा। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम हो रही है तो आप हमें नीचे कमेंट कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक करिएगा, क्योंकि ऐसे आपको इन्फॉर्मेशन वीडियो मिलते रहेंगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं hyperlink होता क्या है। दोस्तों hyperlink एक तरीके से एक ऐसी लिंक होती है जिसमें हमारे लिखे हुए डॉक्यूमेंट या बनाए हुए टेम्पलेट को एक ही लाइन में उसको इंक्लूड कर दिया जाता है। जैसे मान लीजिए हमारे पास यहाँ पे है, लिख दिए कि वर्ड कैसे यूज करते हैं। मान लीजिए एक एग्जाम्पल हमने लिखा। अब इसके बारे में अगर हमें पूरा लिखना होगा तो बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा और यहाँ पे बहुत सारे पेजेस लगेंगे। तो इस चीज़ के लिए हम क्या करते हैं, एक लिंक प्रोवाइड करते हैं जो कि दूसरे पेज पे जाता है और उससे ओपन होकर आप इजी तरीके से पढ़ सकते हैं। या आप देखे भी होंगे कि आप बार बार किसी एक लिंक पे क्लिक करते हैं तो नया टैब आता है और उस पर अपना काम कर सकते हैं। तो hyperlink कैसे काम करता है आज इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो दोस्तों सबसे पहले hyperlink आपको मिलेगा इंसर्ट टैब में, एंड इंसर्ट टैब में आपको लिंक्स वाले यहाँ पे जो दिया है रिबन, इसके अंदर आपको पहला यहाँ पे इस तरीके से बना रहेगा जिसका शॉर्टकट होता है Ctrl+K। उसके बाद दोस्तों इसको यूज कैसे करते हैं, यूज करने के लिए मान लीजिए सबसे पहले आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के लिए सबसे पहले आपको कुछ ऐसे वर्ड टाइप करना होगा जिसमें आप लिंक को अटैच करना चाहते हैं। जैसे मान लीजिए यहाँ पे जो हम यहाँ पे दोस्तों लिंक बनाने वाले हैं, ये हम बनाने वाले हैं अपने वेबसाइट का। अब दोस्तों ये वेबसाइट कैसे काम करेगी, देखिए सबसे पहले दोस्तों हम क्या करेंगे कि यहाँ पे लिखेंगे w3azm.in, हमने इतना लिखा। उसके बाद दोस्तों हमने इसको सेलेक्ट किया, सेलेक्ट करने के बाद hyperlink पे क्लिक किया और यहाँ पे दोस्तों hyperlink पे जाने के लिए आपको इस तरीके से ऑप्शन आएगा। इसमें आने से पहले आपको देखिए इस साइड आपको एक ऑप्शन मिलेगा ब्राउजर फॉर फाइल, इस पर क्लिक करना है। यहाँ से आप कोई भी इसमें आप फाइल बना सकते हैं। डेस्कटॉप पे जाते हैं और इसमें दोस्तों हमारे पास बहुत सारे फाइलें हैं।
इसमें से दोस्तों हम लेने वाले हैं, यहाँ पे एक फाइल है गेम की, इसको हम सेलेक्ट करते हैं, ओके करते हैं और यहाँ से भी हम दोस्तों ओके कर देते हैं। तो दोस्तों देखिए जैसे हमने किया तो यहाँ पे देखिए ब्लू कलर का एक लाइनिंग यहाँ पे बन गया है। अब दोस्तों अगर आप इस पे क्लिक करेंगे तो ये आपका क्या होगा कि इजी तरीके से इसके अंदर आप जो भी ऐड किए थे वो एक नए पेज पे या नए आपको टैब में मिल जाएगा। लेकिन दोस्तों ये ऐसे नहीं काम करेगा। इसको काम करने के लिए यहाँ पे देखिए पूछा जा रहा है कि कंट्रोल प्लस क्लिक आप क्लिक करेंगे तभी ये काम होगा। तो ये कैसे करेंगे, आपको अपने कीबोर्ड से कंट्रोल बटन दबाना है एंड यहाँ पे आपको थंब का इम्प्रेस बनेगा एंड अपने माउस के लेफ्ट बटन को आप जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको इस तरीके से ऑप्शन मिलेगा और आपको कर देना है यस। यस करने के बाद दोस्तों आपको ये इस तरीके से आपको जो भी आप अटैच किए रहेंगे आपका यहाँ पे दोस्तों आ जाएगा इजी तरीके से। जैसा कि यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं हमारा यहाँ पे आ गया है, यहाँ पे आप इजी तरीके से देख सकते हैं। तो दोस्तों आपको समझ में आ गया होगी कैसे ये लिंक काम करता है। दोस्तों अगर आप लिंक को हटाना चाहते हैं तो इस पे इस तरीके से सेलेक्ट करिए, hyperlink पे क्लिक करिए एंड यहाँ पे आपको देखिए बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे, लेकिन यहाँ पे लास्ट में आपको मिलेगा रिमूव लिंक, इस पे आपको क्लिक करना है। आप जैसे इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपका इजी तरीके से रिमूव हो जाएगा। तो ऐसे दोस्तों काम करता है hyperlink. तो आपको कंप्लीट समझ में आ गया होगा कैसे hyperlink यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.